नमस्ते दोस्तों, आज है 31 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर सेशन कल के अभ्यास प्रश्न के साथ। संविधान के अनुच्छेद सतासी के अनुसार राष्ट्रपति निम्नलिखित में से किन किन अवसरों पर संसद के संयुक्त सत्र को संबोधित करते हैं? ऑप्शन ए, लोकसभा के प्रत्येक आम चुनाव के पश्चात प्रथम स्तर के आरंभ में। ऑप्शन बी, प्रत्येक वर्ष के प्रथम स्तर के आरंभ में। ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं है। सही आंसर ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। लोकसभा के प्रत्येक आम चुनाव के पश्चात और प्रथम स्तर के आरंभ में भी और प्रत्येक वर्ष के प्रथम स्तर के आरंभ में भी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद सतासी में राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों को दो अवसरों पर विशेष रूप से संबोधित करने का उल्लेख है। पहला अवसर, राष्ट्रपति प्रत्येक आम चुनाव के बाद नई लोकसभा का पहली बार गठन होने पर शुरुआती पहले सत्र में संसद के दोनों सदनों को संबोधित करते हैं। दूसरा अवसर, प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र में राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को संबोधित करते हैं। राष्ट्रपति के अभिभाषण में नए वर्ष के लिए सरकार की नीतियाँ और योजनाओं का उल्लेख होता है। ये अभिभाषण सरकार के एजेंडे की जानकारी देता है। भारतीय संविधान राष्ट्रपति को संसद के किसी भी सदन या दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करने का अधिकार देता है। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। प्रश्न एक, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 निम्नलिखित में से किसे समर्पित है? सबसे पहले हम आपको बताते हैं आर्थिक सर्वेक्षण। आर्थिक सर्वेक्षण में न केवल बीते साल का लेखा जोखा होता है, बल्कि भविष्य में अर्थव्यवस्था कैसी होनी चाहिए इसकी भी एक तस्वीर होती है। ये वित्त मंत्रालय का एक महत्वपूर्ण दस्तावेज होता है। हर साल आम बजट से पहले ये पेश होता है। ये संसद के दोनों सदनों में पेश किया जाता है और अर्थव्यवस्था की सटीक और प्रमाणिक जानकारी आर्थिक समीक्षा से मिलती है। आमतौर पर आर्थिक समीक्षा बजट के एक दिन पहले सदन में पेश की जाती है, लेकिन इस बार ये उनतीस जनवरी को पेश किया गया, क्योंकि 30 और 31 जनवरी को अवकाश होने के कारण ये उनतीस जनवरी को पेश किया गया और 1 फरवरी को आम बजट पेश किया जाएगा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा। आते हैं option A corona warriors, option B किसानों को, ऑप्शन सी सैनिकों को, ऑप्शन डी समावेशी विकास को। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कोरोना वॉरियर्स को।
केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण ने हाल ही में आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 पेश किया। ये आर्थिक सर्वेक्षण दो वॉल्यूम में पेश किया गया, मीन्स दो भागों में पेश किया गया। इस बार का आर्थिक सर्वेक्षण कोरोना वॉरियर्स को समर्पित रहा। अगला प्रश्न प्रश्न दो, आर्थिक समीक्षा के मुताबिक कोरोना काल में भारतीय अर्थव्यवस्था द्वारा किस प्रकार की रिकवरी का अनुमान लगाया गया है? ऑप्शन ए सी आकार रिकवरी, ऑप्शन बी टी आकार रिकवरी, ऑप्शन सी वी आकार रिकवरी, ऑप्शन डी डब्ल्यू आकार रिकवरी। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी वी आकार रिकवरी। इस बार के आर्थिक सर्वेक्षण में सरकार ने कोरोना काल के समय में भारतीय अर्थव्यवस्था में वी आकार की रिकवरी होने का अनुमान लगाया है। अगला प्रश्न प्रश्न तीन, आर्थिक समीक्षा में भारत ने फोर पिलर स्ट्रेटजी को अपनाने की बात की की है। निम्नलिखित में से कौन सा पिलर इसमें शामिल नहीं है? Containment, option B fiscal, option C financial, option D innovation. इसका सही आंसर है ऑप्शन डी इनोवेशन। कोविड 19 महामारी की वजह से पूरी दुनिया को आर्थिक मंदी का सामना करना पड़ा। लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों के कारण वैश्विक अर्थव्यवस्था को भारी मंदी का सामना करना पड़ा। दुनिया भर की सरकारों और केंद्रीय बैंकों ने विभिन्न नीतियों के जरिए अपनी अपनी अर्थव्यवस्था को समर्थन दिया है। इस दिशा में भारत ने चार आयामों वाली रणनीति मीन्स फोर पिलर स्ट्रेटजी को अपनाया। इन आयामों में शामिल है एक कंटेनमेंट, दो फिस्कल, तीन फाइनेंशियल, चार लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चरल रिफॉर्म। अगला प्रश्न प्रश्न चार, आर्थिक समीक्षा 2020-21 में वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए वास्तविक जीडीपी दर कितनी अनु, अनुमानित की गई है? ऑप्शन ए सात पॉइंट सात प्रतिशत, ऑप्शन बी ग्यारह पॉइंट शून्य प्रतिशत, ऑप्शन सी पंद्रह पॉइंट चार प्रतिशत, ऑप्शन डी सत्रह प्रतिशत। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ग्यारह प्रतिशत।
वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए आर्थिक समीक्षा 2020-21 में 11 प्रतिशत वास्तविक जीडीपी दर अनुमानित की गई है। अगला प्रश्न प्रश्न पाँच। आर्थिक सर्वेक्षण के मुताबिक इमर्जिंग मार्केट्स में कौन सा एकमात्र ऐसा देश है जिसे 2020 में इक्विटी के रूप में FII means foreign institutional investor प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए इंडोनेशिया इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है। बी संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन सी चीन, ऑप्शन डी भारत। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी भारत। वित्तीय वर्ष 2020-21 के दौरान भारत निवेश के लिए सबसे पसंदीदा देश रहा। आपको बता दें कि नवंबर 2020 में कुल एफपीआई इनफ्लो 9.8 डॉलर बिलियन रहा। महीने के संदर्भ में देखें तो यह आंकड़ा सर्वाधिक है। अगला प्रश्न प्रश्न चार। आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में करंट अकाउंट सरप्लस जीडीपी का कुल कितना फीसद रहेगा? आंसर ए दो प्रतिशत, आंसर बी तीन प्रतिशत, answer C sorry option A दो प्रतिशत, ऑप्शन बी तीन प्रतिशत, ऑप्शन सी चार प्रतिशत, ऑप्शन डी पाँच प्रतिशत। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए दो प्रतिशत। आर्थिक समीक्षा में वित्तीय वर्ष 2021 के लिए करंट अकाउंट सरप्लस को जीडीपी के दो प्रतिशत के बराबर रहने का अनुमान है। ऐतिहासिक रूप से ऐसी स्थिति सत्रह सालों के बाद देखी जा रही है। अगला प्रश्न प्रश्न सात। आर्थिक समीक्षा 2020-21 में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए पीएलआई योजना की चर्चा की गई है। पीएलआई योजना से क्या तात्पर्य है? Production legislative infrastructure, production link infrastructure, production link initiative, production logistic initiative. इसका सही आंसर है option C production link initiative. आर्थिक समीक्षा 2020-21 में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए कुछ प्रमुख योजनाओं की चर्चा की गई है। ये योजनाएँ हैं, एक, उत्पाद संबंधित प्रोत्साहन, प्रोडक्शन लिंक इनिशिएटिव। दो, निर्यात किए जाने वाले उत्पादों से करों और शुल्कों में छूट। तीन, आवागमन ढांचे और डिजिटल पहल में सुधार।
इसी के साथ अगला प्रश्न प्रश्न आठ। वित्तीय वर्ष 2021 के लिए कृषि व संबंध क्षेत्र की ग्रोथ रेट कितनी अनुमानित की गई है? ऑप्शन ए 2.8 प्रतिशत, ऑप्शन बी 3.4 प्रतिशत, ऑप्शन सी 4.3 प्रतिशत, ऑप्शन डी 5.6 प्रतिशत। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 3.4 प्रतिशत। आर्थिक समीक्षा के मुताबिक कोविड 19 महामारी के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था को हुए नुकसान को कम करने में कृषि क्षेत्र की अहम भूमिका रहेगी। इस दिशा में वित्तीय वर्ष 2021 के लिए कृषि संबंधित क्षेत्र की ग्रोथ रेट 3.4 प्रतिशत अनुमानित की गई है। अगला प्रश्न प्रश्न नौ, भारत की राजकोषीय नीति के संदर्भ में आर्थिक समीक्षा 2020-21 में एक निर्भय मन means a mind without fear धारणा का ज़िक्र किया गया है। इस धारणा का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? दादा भाई नौरोजी, अमर्त्य सेन, मनमोहन सिंह, रविंद्रनाथ टैगोर। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, रविंद्रनाथ टैगोर। भारत की राजकोषीय नीति के संदर्भ में आर्थिक समीक्षा 2020-21 में एक निर्भय मन means a mind without fear धारणा का ज़िक्र किया गया है। इस धारणा का संबंध रविंद्रनाथ टैगोर से है। दरअसल आर्थिक समीक्षा 2020-21 में सवाल किया गया कि क्या भारत की संप्रभु क्रेडिट रेटिंग अपने मूल तत्वों को दर्शाती है। साथ ही इसमें सर्वे से ये पता चला कि हम इसी साथ ही इसमें सर्वे से ये पता चलता है कि कम से कम दो दशकों की अवधि में भारत के मूल तत्वों के कम आकलन इसकी कम रेटिंग को दिखाई देते हैं। इसलिए भारत की राजकोषीय नीति में ए माइंड विदाउट फियर धारणा प्रतिबिंब रहनी चाहिए। अगला प्रश्न प्रश्न दस, आर्थिक समीक्षा 2020-21 के मुताबिक निम्नलिखित में से कौन से देश एक प्रमुख निर्यातक के रूप में उभर रहा है? Option A Bharat, option B Bangladesh, option C Vietnam, option D Bhutan. इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बांग्लादेश। बांग्लादेश एक साउथ एशियन कंट्री है। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के मुताबिक बांग्लादेश एक प्रमुख निर्यातक के रूप में उभर रहा है। 2011-19 के दौरान प्रभावशाली मिश्रित वार्षिक दर 8.6 प्रतिशत रही है।
ये वृद्धि दर भारत की तुलना में शून्य पॉइंट नौ प्रतिशत और विश्व की तुलना में शून्य पॉइंट चार प्रतिशत अधिक है। परिणाम स्वरूप बांग्लादेश की विश्व में निर्यात साझेदारी 2011 में शून्य पॉइंट एक प्रतिशत और 2019 में शून्य पॉइंट तीन प्रतिशत रही है। अब बात करते हैं आज के अभ्यास प्रश्न की। महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि को निम्नलिखित में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शन ए, अहिंसा दिवस, ऑप्शन बी, शहीद दिवस, ऑप्शन सी, शांति दिवस, ऑप्शन डी, समता दिवस। इस प्रश्न का जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ आज के CURRENT AFFAIRS सेशन में इतना ही। जय हिंद।